आइए सरल करते हैं अपने इस व्यंजक को। यहाँ पर हमें 16x धन 14 में से 3x का वर्ग धन x ऋण नौ को घटाना है। तो इसे घटाने के लिए चलिए इसे दोबारा यहाँ लिख लेते हैं। 16x धन 14 और इसमें से हमें घटाना है इस व्यंजक को। और घटाने को अगर मुझे जोड़ के रूप में लिखना हुआ तो मैं कैसे लिख सकती हूँ? यहाँ पर मैं यहाँ पर जोड़ का चिन्ह लगाऊँगी और यहाँ पर ये जो व्यंजक है, यहाँ इसे घटाने का मतलब होता है इस व्यंजक का ऋण एक में गुणा कर देना। ठीक है? तो चलिए अब हम गुणा करते हैं इस व्यंजक का ऋण एक में और इस व्यंजक का ऋण एक में गुणा करने के लिए मुझे इसके सभी पदों को ऋण एक से गुणा करना होगा। मेरा मतलब है कि मुझे ऋण एक का गुणा तीन एक्स के वर्ग में करना होगा, फिर मैं ऋण एक का गुणा एक्स में करूँगी और फिर मैं ऋण एक का गुणा ऋण नौ में करूँगी। तो चलिए करते हैं ऐसा और देखते हैं कि हमें क्या मिलता है। यहाँ से ये वाला जो हमारा व्यंजक था, हम यहाँ पर कोष्ठकों को खोल सकते हैं और इसे लिख सकते थे सोलह एक्स धन चौदह और यहाँ पर अगर हम ऋण एक का गुणा करते हैं तीन एक्स के वर्ग में तो ये बराबर होगा ऋण तीन एक्स के वर्ग के। और इसी तरह से ऋण एक गुणे एक्स बराबर होता है ऋण एक्स के और ऋण एक गुणे ऋण नौ ये बराबर हो जाएगा धन नौ के। तो चलिए अब यहाँ पर हम इस व्यंजक को सरल कर लेते हैं और यहाँ पर समान पदों को हम जोड़ लेंगे। तो हम सबसे पहले सबसे बड़ी घात वाले पद को ले लेंगे और फिर हम घातों के घटते हुए क्रम में अपने सभी पदों को लिख लेंगे। तो यहाँ पर सबसे बड़ी घात है हमारे पास ऋण तीन एक्स का वर्ग और यहाँ पर x का वर्ग हमारे पास एक ही है और इसके अलावा कोई भी पद नहीं है जिसमें x का वर्ग हो हमारे पास। तो हम इसे ऐसे लिख लेते हैं। ये हो गया ऋण तीन एक्स का वर्ग और x के वर्ग से छोटी घात होगी x की घात एक। तो यहाँ पर हमारे पास सोलह एक्स और इसके अलावा हमारे पास है ऋण x, ठीक है। तो ये दोनों समान पद हैं आपस में। तो अगर सोलह एक्स में से मैं एक एक्स घटा देती हूँ तो मेरे पास बचेगा पंद्रह एक्स। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ पंद्रह एक्स और इसके बाद जो छोटी घात होती है वो है x की घात शून्य, या फिर हम कह सकते हैं कि हमारे पास अब स्थिरांक बचे होंगे। तो अब स्थिरांकों में हमारे पास बचा है चौदह और नौ, तो चौदह धन नौ ये होता है तेईस के बराबर। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हमने इस व्यंजक को सरल कर लिया है और ये बराबर है ऋण तीन एक्स का वर्ग धन पंद्रह एक्स धन तेईस के।